इतिहासों लोग नहीं रचते हैं जो सिर्फ सपने देखते हैं बलकि इतिहासों ही लोग रचते हैं जिनमें अपने काम के लिए जित्थ, पागलपन और अलग और पहतर करने का भूप होता है। आज मैं आपको ऐसे ही जित्ती और पागल लोगों के बारे में बताऊंगा, एक सक्स अमेरिका से रूस राकेट के खोके खरीदने जाता है, पर उसके पास इतना पैसा नहीं था, कि ओ राकेट के खोके खरीद सके, इस सक्स का वहाँ पर बहुत मजाग बनाया जाता है, उस सक वहाँ से वापस आकर सिर्फ किताब पढ़कर रॉकेट बना डाला, सिर्फ यहीं पर नहीं रुकता, उसने एनाउंस किया, कि ओ एक ऐसा रॉकेट बनायेगा, जो अंतरिश में जाकर अपने काम को पूरा करके वापस आ जाएगा, लोगों ने कहा कि यह पागल हो गया है, इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी है, पंदे ने री उजबल रॉकेट बना डाला, जो अंतरिश में जाकर वापस आता है, इस टीब जाब्स अपने टीम के साथ आईपॉट्स बना रहे थे, और उनकी टीम ने बड़ी मेहनत के बाद ऐसा प्रोड़क्ट बना दिया, जो म इसमें से बुलबले निकलने लगे, तब इसकी जाब्स ने कहा, अगर इसमें हवा के लिए जहां है, इसका आर्थ यही है, इसको और छोटा बनाया जा सकता है, सोचने वाली बात यह है, मार्केट में अवेलबर प्रोड़क्ट से बेहतर प्रोड़क्ट बनाने के बाद भ छोड़े गरे, 360 फुट लंबी, 30 फुट चोड़ी, 25 फुट पूचे पहाड को, अकेले इस सिर्फ और सिर्फ छेनी और हथाओडे की साहता से काट कर वहाँ पर सड़क बना दिया, जो सधार लोगों को असंभो लगता है, जित्ती और पागल लोग उसे संभो बना देते है इस सक्स कोई और नहीं, गरीब मदूर दस्वत मांजी था, आज इसे दुनिया माउंटेन मैन के नाम से जानती है, जहां हम और आप 6-7 बार फेल हो जाते हैं बिजनेस में तो कहते हैं, बिजनेस हमारे लिए बना ही नहीं, हमें जॉब करना चाहिए, मुई 10 अजार बार फ जिद्धी और पागल इंसान थे, जिन्हें आज लोग अमत्या बच्चन के नाम से जानता है, और इन्हें किसी भी पहचान के आउसकता नहीं, जब जब जिद्धी और पागल लोगों का तिल तूटा है, तब तब इतिहास गवाह है, तो लोग इतिहास रजे हैं, इसी के स पिर मिलते हैं अगले वेडियों